स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा, जब हम अपने घर में Plaster कराते हैं तो ऐसी कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए ताकि हमारे Plaster में आगे चल के किसी तरह की कोई आपको crack देखने को ना मिले, और या फिर जो अक्सर आपने देखा होगा कि घरों में Plaster झड़ने लगते हैं, वो सारी समस्याएं आपको अपने घर में देखने की ज़रूरत ना पड़े। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना है, क्योंकि मैं Plaster करते समय एक एक चीज़ जो ध्यान में रखनी होती है स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हुआ चलूँगा। तो दोस्तों, मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि हमने हमारे इस चैनल पर ही House construction series स्टार्ट कर रखी है। जो सीरीज़ में वीडियो डली हुई है वो काफ़ी ज़्यादा आपको मदद करेंगी अगर आप अपना घर बना रहे हैं तो। यहाँ सबसे पहले हम दोस्तों बात करना चाहेंगे कि जब भी कभी हम अपने घर में जो भी छत डाल देते हैं और Plaster करने की बारी आती है तो हमें सबसे पहले ध्यान रखना है कि हमारे घर में की जाने वाली जो फिटिंग होती हैं, जैसे कि टॉयलेट की फिटिंग हो गई या लाइट की जो भी फिटिंग, कंडक्टिंग वगैरह के पाइप दीवार में फिटिंग किए जाते हैं, वो आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए, चाहे वो टॉयलेट में हो रखी हो या फिर हमारे कोई लॉबी वगैरह में। क्योंकि अगर आप ये फिटिंग बाद में करते हैं या आपको ध्यान आता है कि भाई मुझे यहाँ पे एक फिटिंग देनी है, और जब तक आप Plaster कर चुके होते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है कि जो भी Plaster हो जाने के बाद आप रिपेयर करते हैं उस उस फिटिंग को कवर करने के लिए, तब वहाँ पे अक्सर आगे चल के crack देखने को मिलती है। तो ये चीज़ें आप ना करें, पहले ही आप प्लानिंग कर लें कहाँ आपको क्या-क्या चीज़ करनी है। अब यहाँ पे सबसे पहले जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे हम चलते हैं कि आप कोई curing, curing करने की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है हमारे Plaster में। अगर मान लीजिए किसी दीवार की आप दीवार को आप Plaster करने वाले हैं तो उससे पहले आपको उस दीवार की अच्छे से तराई कर लेनी है ताकि हमारी जो भी ईंटें हैं वो अच्छे से भीग सकें और हमारी जो भी Plaster आप करेंगे तो वो बाउंडिंग उस पर हो सके। अब यहाँ पे मैं एक नेक्स्ट चीज़ की बात करूँगा तो देखिए, जब भी कभी हम Plaster करते हैं तो हो सके तो आप एक सीमेंट की स्लरी तैयार कर लीजिए। उस सीमेंट की स्लरी को तैयार करने के बाद जो भी हमारी दीवार है उसको Plaster करने से पहले आप उस पर एक लेयर लगा दीजिए, ताकि Plaster की और जो दीवार के बीच में जो हमारी ईंट रहेगी और उसके बीच में जो बाउंडिंग रहेगी वो बहुत अच्छे से हो जाए। तो स्लरी का भी आप ध्यान रखें। ये तो हो गया दोस्तों हमारी अगर आप कोई दीवार है घरों की, लेकिन अगर छत की बात करें तो क्या ध्यान रखना है, छत में भी हमें Plaster करना होता है। तो देखिए छत में अगर अक्सर बहुत से लोग क्या करते हैं, फॉल सीलिंग करते हैं तो Plaster की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर कोई पीओपी वगैरह के डिज़ाइन बना रहा है तो आप वहाँ Plaster कर सकते हैं। तो हमें क्या होता है, पहले प्लास जो हमारी स्लैब है उसको अच्छे से हैकिंग कर लेना है। हैकिंग मतलब उसमें थोड़ा सा रफ सरफेस है या खुदरा खुदरा या फिर किसी छैनी हथौड़े से या हैमर से आप उसको एक रफ सरफेस कर लीजिए ताकि उस पर हमारी अच्छी बाउंडिंग हो सके Plaster की।
अब यहाँ पे हम दोस्तों बात करेंगे, ये तो आपने जान लिया, अब हम बात करेंगे कि हमारा जो Plaster का जो मोटार होता है, ये जो मसाला बनता है, उसका अनुपात हमें क्या रखना चाहिए। देखिए हमारे घर में अंदर भी Plaster किया जाता है, बाहर का Plaster भी किया जाता है, जिसमें दोस्तों हमारे बाहर के Plaster का रेशो जो रहता है वो अलग रहता है और मोटाई भी अलग रहती है। अब यहाँ हम बात करेंगे जो हमारा एक मोटार बनना चाहिए, मसाला बनना चाहिए, तो अंदर के Plaster के लिए आप एक पाँच का रेशो इस्तेमाल कर सकते हैं, एक पाँच से ज़्यादा आप इस्तेमाल नहीं करना है। अब एक हो गया हमारा सीमेंट और पाँच हो गया हमारा सैंड। अब यहाँ पे सैंड भी लोग बार बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि कौन सी सैंड इस्तेमाल करें। देखिए सैंड की अगर मैं बात करूँ तो एक तो होती है मैन्युफैक्चरिंग सैंड, ठीक है, और एक होती है हमारी M sand, sorry river sand. अब रिवर सैंड जो नदी से प्राप्त होती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फाइन होती है, तो वो ज़्यादा इस्तेमाल या वो करें ही नहीं तो ठीक रहेगा। आपको मैन्युफैक्चरिंग सैंड इस्तेमाल करनी है जो काफ़ी हद तक ठीक रहती है, अच्छी बाउंडिंग बना पाती है और स्मूथ के साथ साथ हमारा रफ सरफेस भी प्राप्त होता है उस, उसको करने से। ताकि अगर आप देखेंगे तो उसमें हल्के से हल्के छोटे छोटे से हमारे क्या होते हैं उसमें स्टोन होते हैं, वो काफ़ी हद तक आप उसको जब सीप से छान लेते हैं तब हमारी जो भी सैंड प्राप्त होती है हमें वो काफ़ी अच्छी रहती है, ड्यूरेबल रहती है, टिकाऊ होती है काफ़ी। अब यहाँ हम बात करने वाले हैं कि अब उसके बाद हमारा अंदर का Plaster की जो रेशो था वो ये हो गया, लेकिन बाहर का क्या करें, बाहर का आपको एक चार रखना है। एक चार से अनुपात बाहर का ना रखें ज़्यादा तो ठीक रहेगा, वरना क्या होता है दोस्तों जब ज़्यादा ही रेत हो जाती है हमारे मसाले में बाहर के लिए तो बारिश का पानी आता है, वो कंटिन्यूस कभी बारिश पड़ती है तो Plaster झड़ने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे, हमें Plaster का रेशो तो हो गया पर हमें Plaster की मोटाई भी रखनी होती है, तो मोटाई को लेके क्या रखना होता है। देखिए अंदर के Plaster की मैं दीवारों की बात करूं तो वो आप 12 एम एम की मोटाई लेके चल सकते हैं, इससे कम ना रखें। अगर हम छत की बात करें तो टेक्निकली दोस्तों हमारा जो मोटाई रहती है वो बहुत कम रहती है, लेकिन फिर भी हो सकता है कि आपकी छत में अंडुलेशन हो तो आप उसको भी टेन एम एम लेके चल सकते हैं। बारह एम एम हमारी दीवारों की हो गई, छत की टेन एम एम हो गई, आठ से टेन एम एम। अब बाहर की बात करें दीवार की तो बारह उसमें पंद्रह से अट्ठारह एम एम की लेके चल सकते हैं। अगर हम दोस्तों ये बाहर दीवार की सूत में बात करें तो हमारा जो छत का रहेगा वो ढाई सूत रख सकते हैं और जो हमारी दीवार होती है वो तीन सूत रख सकते हैं, या आप उसको चार सूत रख सकते हैं। अब हम बात करेंगे जो ये जो भी हमारा Plaster हमारा मिस्त्री कर रहा है तो क्या वो Plaster हमारा बिल्कुल लेवल में कर रहा है या नहीं, तो वो चीज़ कैसे चेक करें। देखिए जब हम Plaster कर रहे होते हैं तो हम दो चीज़ से टेस्ट कर सकते हैं साइड पे कि भाई हमारा Plaster जो वो सीधा वर्टिकल हो रहा है या नहीं। एक तो हमारा जो प्लम्बम होता है साउल, जो आपने देखा होगा लट्टू सा होता है, उसको आप देख सकते हैं कैसे चेक करना है, वो मैंने वीडियो डाल रखी है उसके ऊपर। साथ ही आपका जो भी मिस्त्री जो होता है वो फंटी लेके चलता है, फ्लोटिंग जो करता है, उससे भी आप चेक कर सकते हैं कहीं गैप तो नहीं आ रहा है। तो ये चीज़ें होती हैं टेस्ट करने की। अगर हम दोस्तों नेक्स्ट बात करें तो आप जब Plaster कर रहे होते हैं तो एक चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। अक्सर क्या होता है जहाँ पे Column होता है और जहाँ दीवार होती है उन दोनों के बीच में आगे चल के कभी ना कभी आपको crack देखने को मिली जाती है।
अब उस क्रैक से बचने के लिए आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैं आपको सजेशन करूँगा। देखिए एक तो होता है कि आप फाइबर मैश आती है या चिकन मैश आती है तो वहाँ पे आप उसको लगा सकते हैं और उस जॉइंट पे जो क्रैक आती है उससे आप बच सकते हैं। तो वो दोस्तों थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, अगर वो कर सकते हैं तो वो तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं ये चीज़ें नहीं खरीदना चाहता हूँ तो फिर मैं क्या करूँ जिससे दीवारों में क्रैक नहीं आए, तो वहाँ पे आप ग्रुप लाइन आती है, एक ग्रुप लाइन हम खींचते हैं Plaster के दीवार जो होता है हमारा और जो Column होता है उसके नियर पास जहाँ पे हमारी दीवार होती है, चाहे वो बीम के पास है चाहे वो Column के पास है, तो उसको जब आप प्रोवाइड करते हैं तो हमारी जो क्रैक होती हैं वो नहीं आती हैं, ना ही वो तिरछी तिरछी भागती हैं, वो ग्रोप के अंदर ही रहती हैं। बहुत ही बहुत ही रेयर केस होता है कि उसके बाद क्रैक आती है। तो ये चीज़ें भी आप अपने Plaster करते समय घर में बाहर की दीवारों में और अंदर की दीवार में भी देना चाहें तो दे सकते हैं, ये काफ़ी ठीक रहेगा। अब हम यहाँ बात करेंगे कि जब हम Plaster कर देते हैं, Plaster करने के बाद हमें क्या ध्यान रखना है। देखिए जब आपने किसी भी छत में या दीवारों में Plaster कर दिया तो हमारा जो Plaster के बाद क्यूरिंग करने का जो रोल रहता है वो बहुत ही ज़्यादा रहता है। ऐसा मत सोचना कि आपने जितना रेशो डाला था, अच्छा सीमेंट लगा लिया, अच्छे तरीके से Plaster कर दिया तो क्यूरिंग की ज़रूरत नहीं है। क्यूरिंग की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। अगर तराई की बात करूँ तो Plaster करने के बाद आपको 10 दिन मिनिमम कम से कम तराई करके चलनी है, चाहे वो बाहर का Plaster है चाहे वो अंदर का Plaster है, ये चीज़ ध्यान रखें। अब Plaster करते समय देखिए मैं यहाँ पे एक चीज़ और कहना चाहूँगा, जो हमारे मिस्त्री होते हैं उनके पास दो तरह के वो होते हैं फ्लोट, एक तो वुडन फ्लोट होता है और एक होता है स्टील फ्लोट, जिसको गुरुमाला और हमारा आ, बोलते हैं, एक सेकेंड, रूसा, गुरुमाला और रूसा बोलते हैं। तो जो हमारा आ, उसको हमें फिनिशिंग करनी होती है, जैसे आप मिस्त्री को देख पा रहे हैं, इस तरीके की जो फिनिशिंग होती है वो आप जो हमारा होता है वुडन फ्लोट उससे ही कराएं, ताकि हमारा जो सरफेस है वो थोड़ा सा रफ प्राप्त हो, जब हम कभी पुट्टी वगैरह करेंगे तो अच्छे से पकड़ बन सके। ठीक है, ये चीज़ें भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान देने वाली होती हैं, वरना आपकी पुट्टी छूटने लगती है। तो आई होप आपको Plaster में जो भी ज़रूरी बातें होती हैं हमें ध्यान में रखने वाली, वो आपने ध्यान रखी हैं। आगे भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और सीरीज में जो भी वीडियो डली उनका जाके ज़रूर देखें। Thanks for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।